कविता द बॉल पोएम के माध्यम से जीवन की वास्तविकता का वर्णन किया है, जिसका सामना सभी को एक ना एक दिन करना ही पड़ता है। उन्होंने जीवन के दुखों और दुखों के खिलाफ कैसे खड़ा होना चाहिए, इस विषय को लिया। यहाँ पर एक लड़का एक बॉल खो देता है, यानी गेंद खो जाती है उसकी, और वह बहुत परेशान हो जाता है। एक गेंद की ज़्यादा कीमत नहीं होती है, ना ही दूसरी गेंद को खरीदना मुश्किल होता है। फिर लड़का इतना परेशान क्यों है, यह देखने के लिए हम कविता पढ़ लेते हैं कि कवि क्या सोचता है, क्या खो गया है और लड़के को खोने के अनुभव से क्या सीखना है। अब उस लड़के को क्या हो गया है जिसकी गेंद खो गई है, अब वह क्या करने वाला है। What is the boy now who has lost his ball. यहाँ से कविता शुरू होती है। कवि कहता है कि उसने गेंद को प्रसन्नतापूर्वक उछलते हुए गली में जाते हुए देखा। बाद में गेंद खुशी से उछलती हुई पानी में भी चली गई। यह कहने से कोई फ़ायदा नहीं कि अरे दूसरी गेंदें हैं, यानी कि वह कोई नहीं ले सकता है, ये कहने का कोई मतलब नहीं है। एक परेशान कर देने वाला अत्यंत दुख, गहरा दुख उस लड़के को उस समय कठोर कर देता है और वह कठोरता से कांपते हुए अपने बचपन के दिनों को याद करता हुआ उस बंदरगाह को घूरते हुए खड़ा होता है जहाँ पर उसकी गेंद चली गई थी। कवि कहता है कि वह कवि लड़के के इस जीवन में अवांछित प्रवेश नहीं करेगा। गेंद खरीदने के लिए एक सेंट का सिक्का देना या दूसरी गेंद देने का प्रस्ताव रखना व्यर्थ है। अब वह भौतिक संसार में प्रथम उत्तरदायित्व का अनुभव करता है। लोग गेंदें खरीदते रहेंगे और छोटे लड़के तो हमेशा खोते रहेंगे और कोई भी खोई हुई गेंद को वापस नहीं खरीद सकता।
में हम किया करते थे, हम बहुत मस्ती किया करते थे, बहुत ज़्यादा खेल कूद किया करते थे और इधर उधर डोलना करना सब किया करते थे।
धन एक ब्रह्म बाह्य चीज है, यानी कि बाहर की चीज है।
आज हम देखेंगे इस चैप्टर में कि किस तरह से कृष्णा सोबती ने अपना बचपन गुजारा था और कैसे वो अपने बचपन में खेला कूदा करती थी।
खैर, वह अपनी निराश आँखों से सीख रहा है, वह खोने के ज्ञान शास्त्र को सीख रहा है कि इसका सामना कैसे किया जाए, कैसे किया जाए। अभी उसकी गेंद खोई है, उसके जीवन में और भी क्षण ऐसे आएँगे जब उसे कुछ भी खोने का अनुभव होगा। आज वह उसी स्थिति को सीख रहा है कि उसके आने वाले जीवन में ऐसी अगर स्थिति आ गई तो उससे कैसे निपटेगा।
चलो शुरू करते हैं हमारा पाठ।
वह सीख रहा है उस स्थिति का सामना किस प्रकार किया जाए जो प्रत्येक व्यक्ति के सामने एक ना एक दिन आनी ही है।
चलो चलो।
और अधिकांश लोग उस स्थिति का सामना करना सीखने में बहुत दिन लगा देते हैं। यह कविता जो है बिल्कुल वास्तविक जीवन का वर्णन करती है। वास्तविक जीवन में हमें कुछ ना कुछ खोने का अनुभव सभी को होता ही रहता है और यही सच्चाई कवि ने बच्चे की मनोदशा के माध्यम से बताई है, जिसकी बॉल गुम हो गई है। बच्चा परेशान हो जाता है जब उसकी बॉल खो जाती है, जबकि एक बॉल की कीमत इतनी ज़्यादा नहीं होती है कि दूसरी खरीद सकें, लेकिन इतना परेशान क्यों है? वह सीख रहा है अपने अनुभव से। इस कविता में, जिसका नाम द बॉल पोएम है, इसके माध्यम से कवि खोने के अनुभव को बताता है कि बच्चा ज्ञान सीख रहा है। यह कविता अत्यंत शिक्षाप्रद है, क्योंकि यह हमें किसी प्रियजन को खोने के बाद की स्थिति से भी निपटना सिखाती है। तो बच्चों, यह था हमारा आज का पाठ, जो टेंथ क्लास की एनसीईआरटी बुक में है आपकी, और यह एक तरह से पोइम है जिसमें हम अगर गहराई से देखें तो काफ़ी शिक्षा हमें प्राप्त होती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ में बेल बटन भी है उसे प्रेस ज़रूर करना। Thank you for watching.